आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रकथन और कारण का हमें सवाल दिया गया है, कौन सही है कौन गलत है ये हमें बताना है, है ना। और अगर दोनों ही सही है तो क्या कारण प्रकथन का सही स्पष्टीकरण करता है या नहीं, यह अ ब स द में पूछा गया है। ठीक है, देखिए कथन के अंदर दिया गया है कि अतिचालक का प्रतिरोध शून्य होता है। तो जी हाँ बेटा, ये वाला हमारा अच्छा एक तरीके से देखा जाए तो जो अतिचालक होता है ना, अतिचालक, इसके लिए जो प्रतिरोध होता है वो अति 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 अल्प होता है। प्रतिरोध कैसा होता है बेटा? अति अति अल्प होता है, ठीक है, बहुत कम होता है, जिसको मैं लगभग बराबर भी क्या बोल सकते हैं बेटा, जीरो के बराबर बोल सकते हैं। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा कि अगर ये जीरो हो गया, ठीक है, तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, अतिचालक। ठीक, ये इस तरीके से परिभाषा दी जाती है। तो ये तो हमारा सत्य है। ठीक है, अब अगला बताया जाए, वैसे अगर हम लोग ये चीज बोलते हैं तो अतिचालक नाम की ऐसा कोई पदार्थ नहीं है जिसका प्रतिरोध शून्य हो। ठीक है, लेकिन अतिचालकों को जिनका प्रतिरोध बड़ा कम है, बहुत बहुत कम हो, उसको हम लोग अतिचालक बोल देते हैं, है ना, और उसको लगभग बराबर शून्य भी कह देते हैं। तो अतिचालकों का उपयोग विद्युत शक्ति के स्थानांतरण में होता है, तो ये वाला जो है बेटा ये भी हमारा एकदम सत्य है। ठीक है, ये भी क्या है हमारा एकदम सत्य है। वो कैसे, अतिचालकों का जो उपयोग होता है, हम लोग विद्युत का स्थानांतरण, विद्युत शक्ति का जो स्थानांतरण है, इसकी वजह से क्या होता है बेटा, आर कम होता है, है ना, आर क्या होता है, कम होता है। ठीक है, पर और जिसकी वजह से शक्ति क्या है बेटा, यहां से एक जगह से दूसरे स्थान तक जाने पर जो फ्लक्स का क्षरण होता है, है ना, वो कम से कम होता है। तो जिसकी वजह से क्या होता है बेटा, पूरी की पूरी शक्ति बिना क्षय हुए ही दूर तक जा सकती है। तो बेसिकली देखा जाए तो ये इसका सही स्पष्टीकरण नहीं है कि अतिचालक का प्रतिरोध शून्य होता है, वो इसलिए नहीं है, फ्लक्स क्षरण कम होता है। तो जो हमारा ब होगा ना इसमें, वो एकदम सही जवाब होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।